नमस्कार।
नमस्कार, मैं हूँ रेखा।
और मैं शक्ति।
दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम बिहार बिहान की एक प्यारे सी खूबसूरत सी सुबह में। एक नई सुबह की शुरुआत हो चुकी है और आज के विषय में यदि हम बात करें तो आज का दिन बेहद खास है, बेहद विशेष है, क्योंकि आज हम मना रहे हैं दूरदर्शन स्थापना दिवस, Doordarshan Foundation Day. और आज बड़ा गौरवान्वित करने वाला पल है, खासकर जब हम सूचना तंत्र की बात करते हैं, सूचना माध्यम की बात करते हैं। ऐसे में जब दूरदर्शन अपना फाउंडेशन डे मना रहा है, आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम आपको दूरदर्शन के उन तमाम पहलुओं से रूबरू कर पाए। दूरदर्शन की कार्यप्रणाली क्या होती है, दूरदर्शन के कार्यक्रम के उद्देश्य क्या होते हैं, इन तमाम विषयों पे आज हमारी चर्चा होगी। कई विशेष मेहमान हमारे बीच होंगे। क्यों शक्ति?
बिल्कुल सही कहा। जैसा कि दर्शकों आप सभी जानते हैं कि हम सभी के लिए आज का दिन बहुत ही खास है, क्योंकि इसलिए आज बिहार बिहान के इस अंक में हम बात करेंगे देश के उस दौर की जब टेलीविज़न पर सिर्फ एक चैनल आता था, उस मनोरंजन के पलों की जहां रामायण, महाभारत, चित्रहार की सुनहरी यादें हमसे जुड़ी हैं, उस साथी की जिससे बचपन से जुड़ा साथ आज भी बरकरार है। हम बात करेंगे देश के सबसे बड़े प्रसारण केंद्रों में से एक उस केंद्र की जो लगभग जो लगातार चौंसठ वर्षों से हमें सूचित, मनोरंजन व शिक्षित करने का कार्य बड़ी सक्रियता से कर रहा है। जी हाँ दर्शकों, आज हम बात करेंगे हमारे दूरदर्शन की, जिसकी नींव 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को रखी गई थी। तब से हर साल 15 सितंबर को पूरे भारत में बड़े ही उल्लास के साथ दूरदर्शन स्थापना दिवस मनाया जाता है। इसलिए आज के कार्यक्रम की शुरुआत में मशहूर शायर व पत्रकार अशोक श्रीवास्तव द्वारा लिखी कविता की चंद पंक्तियों से करना चाहूँगी और पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार हैं। इतिहास का मैं आईना हूँ, तहजीब का रंग सुनहरा हूँ, गंगा जमुना मेरी आंखें, मैं नए भारत का चेहरा हूँ। मैं कल भी था, मैं आज भी हूँ, मैं नवयुग में भी हूँ, सारी दुनिया का घर मुझ में, इस मिट्टी का आदर मुझ में, मैं एक देशभक्त भी गहरा हूँ, न ठहरा था न ठहरा हूँ, मैं नए भारत का चेहरा हूँ, मैं नए भारत का चेहरा हूँ।
क्या बात है शक्ति, बहुत ही खूबसूरत और चंद पंक्तियों में ही तुमने बहुत ही खूबसूरत से दूरदर्शन को डिफाइन किया है। दर्शकों, बहुत सारी चर्चाएं हम करेंगे, लेकिन कार्यक्रम की शुरुआत पे जैसा कि आप जानते हैं कि सबसे पहले अनमोल वचन आपको दिखाते हैं, महापुरुषों द्वारा बताई गई चंद बातें। आई नजर डालते हैं।
पाप से घृणा करो, पापी से प्रेम करो।
तमाम विषयों पर बातचीत करने के लिए आज हमारे बीच पैनल में कई लोग उपस्थित हैं। सबसे पहले परिचय करवाते हैं आपसे। आज हमारे बीच उपस्थित हैं चंद्रशेखर सर। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। आपका परिचय बताऊं, आप निदेशक अभियंत्रिकी हैं दूरदर्शन केंद्र पटना। साथ ही हमारे बीच उपस्थित हैं डॉक्टर राजकुमार नाहर सर। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर कार्यक्रम में। आपके विषय में अपने दर्शकों को बताऊं, आप कार्यक्रम प्रमुख हैं दूरदर्शन एवं आकाशवाणी पटना। साथ ही हमारे पैनल में जो तीसरे मेहमान हैं उनके विषय में आपको बताऊं, आप हैं सलमान हैदर सर। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप हमारे बीच हैं उपनिदेशक समाचार दूरदर्शन केंद्र पटना। साथ ही हमारे बीच एक और विशेष मेहमान उपस्थित हैं, आप हैं डॉक्टर शंकर प्रसाद। आप पूर्व अध्यक्ष हैं बिहार संगीत नाटक अकादमी। साथ ही आप कई दशकों से दूरदर्शन और आकाशवाणी से जुड़े हुए हैं। तमाम पहलुओं पर आज हमारी बात होगी। ये तो हमने एक परिचय दिया हमारे बीच उपस्थित मेहमान का, और आपको ये भी बताया कि आज हमारे बीच कई लोग उपस्थित हैं, विशेष आमंत्रित जो गेस्ट हैं वो उपस्थित हैं, कई ऐसे लोग हैं दर्शक दीर्घा में बहुत सारे व्यक्ति उपस्थित हैं। आप तमाम लोगों का भी बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी आज के इस कार्यक्रम में। तो शक्ति, क्यों ना बातचीत के सिलसिले की शुरुआत करें हम।
सबसे पहले तमाम दर्शकों का, तमाम गेस्ट का तहे दिल से धन्यवाद। सबसे पहले जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज दूरदर्शन स्थापना दिवस पूरे भारत में बड़े उल्लास के साथ मनाया जा रहा है और सब हम सभी कामना करते हैं दूरदर्शन के उज्जवल भविष्य की। सबसे पहले नाहर सर, आपसे जानना चाहूँगी कि आज के इस विशेष अवसर पर क्या कुछ कहना चाहेंगे।
सबसे पहले तो शक्ति आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं तो ये कहना चाहूँगा कि जो हमारे सुधी दर्शक हैं पूरी दुनिया में, जितने भी दूरदर्शन के सुधी दर्शक हैं, हमसे प्यार करने वाले दर्शक हैं, श्रोता दर्शक, उन तमाम लोगों को आज के इस शुभ अवसर पर पूरे भारत में स्थित जितने भी दूरदर्शन के अधिकारी, कर्मचारी और जितने भी लोग जुड़े हैं, उन तमाम लोगों की ओर से आप सभी सुधी दर्शकों को मैं हृदय से प्रणाम करता हूं और आज के दिन बहुत बहुत आपको वंदन करता हूं, नमन करता हूं। इसलिए भी शक्ति, क्योंकि आज का जो सफ़र हमारा जो दूरदर्शन ने जो तय किया है, क्योंकि अभी आपने देखा ही है, हमारे दर्शकों ने भी देखा दूरदर्शन के सुनहरे पल, तो उसमें बहुत कुछ उनको जानकारी मिली। लेकिन मुझे ये लगता है कि जो आज का सफ़र हम लोगों ने जो चौंसठ वर्ष जो पूरे किए हैं, इसके सफलता के पीछे सिर्फ और सिर्फ हमारे सुधी दर्शकों का ही हाथ है। क्योंकि अगर हमारे सुधी दर्शक अगर हमारे कार्यक्रमों को, हमारे चैनल को अगर नहीं देखते, उसे नहीं सराहते, तो हमें लगता है कि आज हम इतने वर्ष तक अपने आप को स्थापित करने में सफलता की इस ऊंचाई में जो आज हम पहुंच पाए हैं, हम नहीं पहुंच पाते। तो सबसे पहले तो सुधी दर्शकों को मैं प्रणाम करता हूं और दूसरी चीज़ की एक कहते भी हैं हमारे बुज़ुर्ग लोग कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, जैसे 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 हम बुज़ुर्गियत की ओर बढ़ते हैं, वैसे वैसे हमारा अनुभव बढ़ता है। हम और भी अपने अनुभव को परिष्कृत करते हैं, उसके अंदर जो भी कमियां होती हैं उसको आहिस्ता आहिस्ता करके हम लोग उसको दूर करने में सफल होते हैं। तो मुझे लगता है कि आज ही के दिन जो उनसठ में दूरदर्शन की स्थापना हुई, मतलब एक चैनल के रूप में, उसके बाद से आज चौंसठ वर्ष हम लोगों ने पूरे कर लिए हैं। तो आप देख रहे होंगे कि आपके भी दर्शक देख रहे हैं कि हमारे एंकर्स के भी चेहरे पे कितनी खूबसूरत सी मुस्कान है और हमारे जितने भी आज के मेहमान हैं, चाहे वो हमारे चंद्रशेखर सर हों, केंद्राध्यक्ष महोदय हों, चाहे हमारे न्यूज़ विंग के हमारे प्रमुख हों सलमान हैदर सर हों, चाहे भारतवर्ष के जाने माने दूरदर्शन और आकाशवाणी से जुड़े हुए डॉक्टर शंकर प्रसाद जी हैं, इन तमाम लोग और जो हमारे आज के इस खूबसूरत से स्टूडियो में जितने सुधी दर्शक, युवा पीढ़ी और हमारे जो लोग उपस्थित हैं, उनके चेहरे की जो खुशी है ये दिख रही है स्पष्ट तौर पर। तो मैं ऐसे तो हमारे बीच में इतने लोग हैं कि बहुत सारी चीज़ें आपको बताएंगे और समय भी बहुत कम है, इसलिए इतने ही समय में हम लोगों को बहुत कुछ बातें करनी है अपने दर्शकों से। तो मैं ये कहूँगा कि चौंसठ वर्ष पूरा करने, उनसठ में जो हमारे दूरदर्शन की स्थापना हुई, बहुत ही छोटे से सेटअप के साथ उसकी स्थापना हुई। उसके बाद जो है फिर हम लोगों ने पैंसठ में हम लोग आकाशवाणी से अलग हुए, क्योंकि पहले तो आकाशवाणी ही था, फिर उसके बाद आकाशवाणी से अलग होकर फिर हम लोगों ने धीरे धीरे सफ़र तय करना शुरू किया, फिर सात केंद्र हुए। इस तरह से हम लोग सनह सनह आगे बढ़ते चले गए। और चंद्रशेखर सर भी बताएंगे, हमारे सलमान सर बताएंगे, कार्यक्रमों का सिलसिला जो है इसी तरह से जारी रहा। और मुझे इस बात की खुशी है कि जो भारत सरकार ने जो एक प्रण लिया था कि दूरदर्शन का लक्ष्य क्या है, उस लक्ष्य में आज के इस तमाम जो चैनलों की भीड़ है, उस चैनलों की भीड़ में आज हम अपने आप को इस रूप में स्थापित करके रखे हैं जिसका मुझे गौरव है। और भारत सरकार की जो सोच थी उसमें हम आज भी सफल हैं और आने वाले भविष्य में चाहे वो शतक वर्ष मनाएं, चाहे वो हज़ारों वर्ष तक हमारा, जब तक कहते हैं ना कि जब तक सूरज चांद रहेगा, मुझे लगता है कि दूरदर्शन की जो सोच है उसकी जो एक जो हम लेकर चले हैं कि किस तरह से हमारा संवर्धन होगा, हमारी जो संस्कृति है, जो हमारा साहित्य है, हमारा जो धरोहर है, उसका किस तरह से हम समय समय उसको आगे बढ़ाएंगे, उस सोच के तहत हम आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ते रहेंगे।
आगे भी हम लोग बात करेंगे। इसके साथ ही हम फिर से अपने सुधी दर्शकों को प्रणाम करते हैं, क्योंकि सुधी दर्शक अगर आप हमारे साथ हैं, अगर आप हमारे साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं, तो निश्चित तौर पर जितनी सफलताएँ आज हम प्राप्त किए हैं भारत सरकार के सहयोग से, उतनी ही तेज़ी में हम और भी आगे बढ़ेंगे और आपके लिए नए नित नए नए कार्यक्रमों के साथ उपस्थित होते रहेंगे।
जी सर। सर, चूँकि जब संचार तंत्र इतना एक माध्यम है लोगों के बीच अपनी बातों को रखने का, ऐसे में बड़ा गौरवान्वित महसूस होता है ये सोचकर कि हम दूरदर्शन परिवार का हिस्सा हैं। एक साफ स्वच्छ छवि जिनकी होती है, सीधा और सीधा प्रसारण, केवल कार्यक्रम आपको दिखाना है, अच्छे कार्यक्रम आपको दिखाना है।
बिल्कुल।
एक दौर था, चंद्रशेखर सर आपसे बात करना चाहेंगे, एक दौर था जब कार्यक्रम की शुरुआत होती थी, आप ऑडियो से हम कार्यक्रम की शुरुआत करते थे, फेड आउट होता था, लेकिन जब आज के परिदृश्य में यदि हम देखते हैं दूरदर्शन को, हमारे पास ओबी वैन है, स्टैंड बाई के साथ हम तुरंत लाइव हो जाते हैं, लोगों के बीच पहुंच जाते हैं। तो टेक्निकलिटी हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा व्यापक स्तर पर बढ़ी है, इसके विषय में क्या कुछ कहना चाहेंगे सर आप?
बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले तो दर्शकों को दूरदर्शन स्थापना दिवस की हार्दिक शुभकामना। दूरदर्शन, जैसा कि नाहर जी ने बताया, चौंसठ वर्षों में दूरदर्शन जो शुरू हुआ था वो दिल्ली से शुरू हुआ था, एक आधे घंटे के प्रायोगिक जो है प्रसारण के तौर पर, क्योंकि सप्ताह में आधा घंटा उसका प्रसारण होता था। उसके बाद वहाँ से लेकर के आज चौंसठ वर्षों में दूरदर्शन का एक विशाल नेटवर्क है। दूरदर्शन के कुछ साल पहले तक, एक साल पहले तक ही चौदह सौ हमारे ट्रांसमीटर थे, जिससे कि हम देश के 98 परसेंट भौगोलिक एरिया तक पहुँचते थे। साथ ही आज का हम कहें तो लगभग 35 चैनल दूरदर्शन ऑपरेट करता है और पूरे भारत में सड़सठ जो है प्रोडक्शन सेंटर हैं दूरदर्शन के। और भारत के जितने भी लोकल डायलेक्ट हैं, भाषा हैं, उन पर हमारा एक चैनल है, अंतर्राष्ट्रीय चैनल भी है, स्पोर्ट्स चैनल भी है। तो हर तरह के कार्यक्रम का समावेश के लिए हमारा इतना सारा चैनल चल रहा है। जहाँ तक तकनीकी प्रगति की बात है तो जो भी ब्रॉडकास्टिंग सेक्टर के जो भी लेटेस्ट इक्विपमेंट होते हैं वो हमारे पास उपलब्ध है। हम दूरदर्शन केंद्र पटना की ही बात करें तो पिछले डेढ़ सालों से हमारा यहाँ पे एचडी रिकॉर्डिंग हो रहा है और अपलिंकिंग भी हमारा कुछ ही वर्षों में या कुछ ही समय में हमारी अपलिंकिंग भी एचडी हो जाएगी, तो डीडी बिहार भी एक एचडी चैनल के रूप में प्रसारित होगा। तो इन सालों में हमने काफ़ी तरक्की की है। आपने ओबी वैन की बात की, डीएसएलजी की बात की, तो दूरदर्शन चूँकि पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर है तो हमारा एक दायित्व है कि जो भी लोक कार्यक्रम होते हैं, जो भी पब्लिक यूटिलिटी के जो भी प्रोग्राम है, चाहे वो हमारे प्रधानमंत्री महोदय का या राष्ट्रपति महोदय का या ऐसे जो संवैधानिक पद पे बैठे हुए जिनका भी कहीं पे कोई कार्यक्रम होता है, तो दूरदर्शन का एक दायित्व है कि वहाँ जाकर उसको कवर करें।
जी।
और ये कवर करना एक काफ़ी बड़ा एक एक्सरसाइज होता है, क्योंकि स्क्रीन पे जो दिखता है वो तो फाइनल प्रोडक्ट दिख रहा है, उसके पहले एक बहुत बड़ा एक एक्सरसाइज होता है। हमारे कई सारे ओबी वैन, कई सारे इंजीनियर्स, प्रोग्रामर्स, फील्ड के स्टाफ चार पाँच दिन पहले वहाँ पहुँचते हैं, पूरी एक्सरसाइज होती है, तब जा कर के दर्शकों तक वो कार्यक्रम पहुँचता है। उसी तरह आप स्पोर्ट्स का करें तो स्पोर्ट्स का जो लाइव प्रसारण होता है वो भी दूरदर्शन उस समय से कवर करता रहा है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि उन्नीस सौ बिरासी में जब एशियन गेम्स दिल्ली में होने वाला था तो उस समय हमारे जो प्रधानमंत्री, तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी थी, उन्होंने सोचा कि इस एशियन गेम्स को देश के हर टीवी होम्स तक पहुंचाएंगे और 1980 से उन्होंने एक टारगेट दिया दूरदर्शन को कि आपको पूरे भारत को कवर करना है और हर दिन एक ट्रांसमीटर का उन्होंने एक टास्क दिया और हमारे उस समय के जितने भी इंजीनियर थे, जितने भी ऑफिसर्स थे, उन्होंने उसको पूरा किया। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि आकाशवाणी एक जो उस समय था वो वॉइस का माध्यम था और वीडियो लोगों तक पहुंचाना एक बहुत बड़ी उपलब्धि हुआ करती थी, क्योंकि वीडियो की जो टेक्नोलॉजी होती है काफ़ी कम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी होती है।
जी।
रेडियो टेक्नोलॉजी उतनी कम्प्लेक्स नहीं होती है, लेकिन वीडियो की टेक, जो टेक्नोलॉजी है चूँकि काफ़ी बड़ा फ्रिक्वेंसी बैंड कवर करता है तो एक कम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी होती है। तो दूरदर्शन ने काफ़ी कुछ अचीव किया है। साथ ही साथ ये भी मैं बता, आपको बताना चाहता हूँ कि केवल दूरदर्शन के लिए ही नहीं, जो प्राइवेट टीवी चैनल्स आप देखते हैं उन्होंने भी दूरदर्शन से प्रेरित होकर ही काम किया है।
बिल्कुल।
दूरदर्शन का as a public service broadcaster ये भी काम है कि एक ब्रॉडकास्टिंग इकोसिस्टम हम देश में डेवलप करें और उसी काम के कारण आज इतने सारे चैनल्स हैं जिसका कि लोग जो है फ़ायदा उठा रहे हैं या आनंद ले रहे हैं।
हम्म, हम्म।
बिल्कुल, बहुत ही सही सर आपने कहा कि आज जिस दौर में हम जी रहे हैं वो आधुनिक युग है, जहां हम हर छोटी सी बड़ी ज़रूरतों के लिए आधुनिक तकनीकों पर निर्भर है, आश्रित है। और ऐसे में दूरदर्शन जिस तरीके से लोगों को सूचित करने का, संचार करने का और शिक्षित करने का कार्य करता है, उसमें बहुत ही बड़ा योगदान तकनीकों का भी रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
सलमान सर, आपसे जानना चाहूँगी, अगर हम बात करें दूरदर्शन की कार्यप्रणाली की, दूरदर्शन के पिछले छह दशकों की, तो वो काफ़ी समृद्ध और गौरवपूर्ण रहा है। इसने हमेशा से अपने सक्रिय कार्यप्रणाली से लोगों को प्रभावित किया है, लोगों को सूचित किया है, शिक्षित किया है। ऐसे में आपसे जानना चाहूँगी कि आज के समय में इस बदलते दौर में दूरदर्शन का साथ कितना ज़रूरी है हम सभी के लिए?
सबसे पहले तो मैं दर्शकों को और आप सबको दूरदर्शन के स्थापना दिवस पर बधाई देना चाहता हूँ। जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ समाचार से है तो इस दौरान पिछले एक दशक में हमने बहुत तेज़ी से साइंटिफिक एडवांसमेंट की वजह से, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से परिवर्तन बहुत आए हैं, बल्कि एक पीढ़ी बदल गई है। पिछले दस सालों में आमतौर पर हम जब जनरेशन चेंज की बात करते हैं तो वो आमतौर पर पचास साल में होती है, लेकिन तकनीकी लिहाज से हम देखें तो पिछले दस सालों में बड़ी तेज़ी से बदलाव आए। पहले तो सैटेलाइट आया वो अस्सी के दशक में, जिसके कारण बहुत तेज़ी से एक्सपेंशन हुआ। रिले सेंटर्स, सौ से ज़्यादा रिले सेंटर्स मुझे याद है अस्सी से इक्यासी के बीच में लगाए गए थे इस तैयारी के लिए कि सारे लोग देख सकें। पहले मुझे याद है मैं बनारस में रहता था और लखनऊ एकमात्र ट्रांसमीटर था प्रसारण केंद्र का टीवी के। हम लोग 20-20, 40-40 फीट ऊंचे एंटीना लगा करके उसको भी हिलाते रहते थे कि किधर से सिग्नल पकड़ेगा। ब्लैक एंड वाइट स्क्रीन होती थी और ग्रेन्स बहुत आते थे, क्लियर पिक्चर नहीं आती थी। ब्लू कलर का उस पर शीशा लगा होता था, वो एक पुराने ज़माने का शटर वाला वेस्टर्न टीवी हुआ करता था। उसके बाद एशियन गेम्स, जैसा कि चंद्रशेखर सर ने कहा, एशियन गेम्स से ही बहुत सारे बदलाव आए। एक तो सैटेलाइट का प्रवेश हुआ, दूसरा कलर टेलीविज़न का प्रसारण शुरू हुआ। बहुत सारे तकनीकी प्रयोग एशियाई खेलों के दौरान किए गए। तो उस समय लगता था कि यह बहुत ही क्रांतिकारी परिवर्तन है, लेकिन आज हम देखते हैं तो तकनीकी सस्ती भी हुई है और सर्वसुलभ हो गई है। आपको याद होगा कि जब हम लोग कैमरा इस्तेमाल करते थे, उसमें 12 क्लिक थर्ड का कैमरा एक आता था जो जिसमें कि 12 पिक्चर्स आती थी। फिर 35 mm की फिल्म आई जिसमें 35 शॉट्स ले सकते थे आप कैमरे में, और उसकी प्रोसेसिंग और धुलाई वो कई दिनों बाद आता था। आज सबके जेब में मोबाइल है और तुरंत तुरंत फ़ोटो खींच करके तुरंत देख भी लेते हैं और किसी को भेज भी देते हैं। आ, मुझे याद है प्रधानमंत्री उस समय के राजीव गांधी थे, जब उन्होंने बनारस में क्लीन गंगा अभियान शुरू किया था, जिसको गंगा एक्शन प्लान कहा करते थे। उस समय पहली बार बनारस से लाइव ट्रांसमिशन हुआ माइक्रोवेव के ज़रिए, जो पूरे देश ने देखा, उसका नेशनल नेटवर्क पर टेलीकास्ट हुआ। तकनीकी चेंजेस उत्तरोत्तर आते गए और फिर जैसा कि अगर हम समाचार की बात करें तो एक समय में हम समाचार के लिए आकाशवाणी पर आश्रित थे। केवल श्रोता और दर्शक ही नहीं, हम दूरदर्शन के तौर पर भी आकाशवाणी पर आश्रित थे, क्योंकि आकाशवाणी का न्यूज़ रूम समृद्ध था उस समय, बारह से अट्ठारह घंटे समाचार बुलेटिन आते थे। सुबह पाँच बजे से लेकर रात ग्यारह बजे तक न्यूज़ रूम काम करता था आकाशवाणी का। बाद में वो चारों शिफ्ट काम करने लगा, चौबीस घंटे काम करता था। वहाँ से जो टेक्स्ट हमें मिलता था दूरदर्शन में, वही समाचार प्रसारित होते थे। शुरू से ही जो नेशनल चैनल हमारा रहा वो हाइब्रिड चैनल था, जो जीईसी कहते हैं, जनरल एंटरटेनमेंट चैनल। उसी में रात में प्राइम टाइम पर आठ बजे और सुबह और एक बार दोपहर में समाचार प्रसारित होते थे। आज दूरदर्शन के दो चैनल ऐसे हैं जो डेडिकेटेड हैं न्यूज़ के लिए, जिनमें पहला है डीडी न्यूज़, जो हिंदी में ही 24 घंटे समाचार प्रसारित करता है, और एक है डीडी इंडिया जो इंटरनेशनल है, जो इंग्लिश चैनल है हमारा न्यूज़ का, वो भी 24 घंटे का है। डीडी बिहार तो आप जानते ही 24 घंटे का है। आ, और डीडी बिहार भी एक तरह से जीईसी जिसको कहते हैं वो चैनल है, और यहाँ पर लगभग हर घंटे हम अपडेट करते हैं समाचार को, और मेजर बुलेटिन्स हैं सुबह, दोपहर और शाम को। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, लेकिन आज पिछले दस सालों के बीच क्या तकनीकी बदलाव आए हैं, उनमें सोशल मीडिया का रोल भी बढ़ गया है। तो हमें अपनी उपस्थिति सोशल मीडिया पर भी बढ़ानी पड़ी है और ये निरंतर बढ़ रहा है। हमको तो लगता है कि जितना हम लोगों को लोग यूट्यूब लाइव चैनल पे देखते हैं वो बहुत ही ज़्यादा है, और जो प्रसारण के मुकाबले, क्योंकि आजकल भाग दौड़ की ज़िंदगी है, लोग घरों में कम ही रहते हैं और अपने काम पे हैं, तो उनके लिए आसान होता है कि ऑफलाइन भी वो देख सकते हैं। बाद में भी सुबह साढ़े सात बजे का बुलेटिन नहीं देख पाए तो वो दिन में किसी समय भी देखते हैं। तो जो और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर भी हम तेज़ी से पॉपुलर हो रहे हैं, और ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि प्राइवेट चैनलों की इस दौड़ में आज भी दूरदर्शन की, दूरदर्शन समाचार की अपनी अलग पहचान बनी हुई है।
जी, चूँकि जब हम समाचारों की बात करते हैं सर, आपने बताया अभी कि लगातार जो समाचार है वो प्रसारित किए जाते हैं। अब तो घंटे हर घंटे भी यहाँ पर स्क्रॉल के माध्यम से न्यूज़ प्रसारित किया जाता है ताकि लोगों के बीच जो समाचार की सूचना है वो मिल सके, आप जान सके, इसके बारे में बहुत अच्छे से विस्तार से जान पाए। शंकर सर हमारे बीच उपस्थित है। सर, आप कई वर्षों से दूरदर्शन से, आकाशवाणी से जुड़े हुए हैं। दूरदर्शन के सुनहरे सफ़र के इस अनुभव के विषय में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
प्रश्न आपका, पहले तो मैं डीडी बिहार के दर्शकों को नमस्कार कर लूँ और जो हमारे आमंत्रित गेस्ट अतिथि आए हैं उनको भी नमस्कार कर लूँ। राजकुमार जी, चंद्रशेखर जी और सलमान साहब, आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया। और आप दोनों जो एंकर हैं, शक्ति और रेखा, आपका प्रश्न कितना छोटा है और इसका जवाब कितना बड़ा हो सकता है इसकी मैं कल्पना नहीं कर सकता, क्योंकि समय इतना कम है।
<laughs> जी सर।
अगर हम सूक्त वाक्य में या समाचार की शैली में कहें तो भी थोड़ा सा समय तो लगेगा ही। आपने जिस तरह से छोटा सा प्रश्न मेरे सामने रखा, प्रश्न जो है ना वो not interrogation लंगड़ा होता है, देखा ना ऐसे है, पूर्ण विराम खड़ी होती है, तो प्रश्न तो लंगड़ा होता ही है, लेकिन उसका जवाब पूरा एकदम संपूर्ण होता है, पूर्ण की तरह होता है। देखिए है क्या कि आकाशवाणी की गोद से ये निकला हुआ है, वो सुनने में है, ये देखने में है, दोनों में एक जो कहते चोली दामन का संबंध नहीं है, वो माँ और बेटे का संबंध है। दूरदर्शन में जब इसकी स्थापना हुई, जैसा कि राजकुमार जी ने बताया, चौंसठ वर्ष पहले, उनसठ के आसपास में, उस समय एक लकीर केवल थी उसकी, लेकिन सातवें आठवें दशक के बाद, यानी जैसा कि सलमान साहब ने भी कहा, और मैं उस समय आकाशवाणी में कार्यक्रम अधिशासी था उन्नीस सौ अस्सी बयासी में, और युवाणी वगैरह देखता था मैं, तो जैसे ही एशियन गेम्स की बात आई और एक तहलका मच गया पूरा, जैसे लगता है कि एक ज्वालामुखी उफान है पूरे देश में। आपको पता है दिल्ली में खेल गांव हुआ, उसमें सीपीसी सेंट्रल प्रोडक्शन सेंटर, जहां मैं गा चुका हूं वहां पर प्रसार भारती के पहले, तो सेंट्रल प्रोडक्शन सेंटर के ये हाउस बन गए बड़े-बड़े।
जी।
तो पहला जो कदम आगे बढ़ा दूरदर्शन का अपने सूखे ढंग से, वो था कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक दृष्टि से जो समस्याएं हैं देश में, उन समस्याओं पर हम दृष्टि डालें।
जी।
तो उस समय के धारावाहिक जो हमारे सामने आए, वो जो जीवन हमारा टूट रहा था, परिवार जो हमारा टूट रहा था, उसको जोड़ने वाले आए, जैसे बुनियाद, हम लोग, ये ऐसे धारावाहिक थे, मेरे रोंगटे खड़े हो गए, जिनको देखने के लिए सब घर में तो टेलीविज़न के सेट होते नहीं थे, तो सब लोग जुटते थे देखने के लिए।
जी।
फिर जैसे ही रामायण और महाभारत का प्रवेश हुआ है, तो स्टेशन पर जो गाड़ियां जा रही हैं वो भी किसी दूर सुदूर इलाके में रुकी रही कि जब तक सीता जी का ब्याह न हो जाए तब तक गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी, वो भी जाकर गांव में देख लेते थे।
जी, जी।
तो एक लंबा सा सिनेरियो हमारे सामने दिखलाई पड़ता है। यानी देखिए, उद्देश्य पर अगर हमको रेखांकित करें तो दूरदर्शन का जो एक मुख्य उद्देश्य है कि हमारे जीवन में पारिवारिक सामाजिक स्थितियां जो हमारी हैं उस पर दृष्टि डालना और स्वस्थ मनोरंजन, सबसे बड़ी बात है स्वस्थ मनोरंजन, ज्ञानवर्धक, सूचना परक, ये सारी बातें, ये नहीं कि केवल हम सिनेमा देख लें या चित्रपट संगीत देख लें, उसके साथ हमारा विकास क्या हो रहा है स्कूली बच्चों के लिए, विश्वविद्यालय के लिए, ग्रामीण भाइयों के लिए, परिवार के लिए, ये सारे जो कोण हैं उन कोणों पर हमारी दृष्टि रही। ये दूरदर्शन का काम रहा है। और इसमें मुझे तो सौभाग्य है कि पटना दूरदर्शन की भी जब स्थापना हुई तो यहाँ का मैं कलाकार था। एक छोटी सी जगह थी, दस बाई दस, वहाँ पर स्टूडियो था जहाँ हम लोग बड़े-बड़े कार्यक्रम कर लेते थे। तो ये एक उत्थान है, एक रेखा है दूरदर्शन के लिए।
जी। सर, आपने बहुत ही अच्छे से बताया और दर्शक हमारे जान पाए होंगे कि कैसे दूरदर्शन की स्थापना हुई और कैसे दूरदर्शन ने काम करना प्रारंभ किया था। नाहा सर, आपसे बात करना चाहेंगे, चूँकि जब बात होती है कार्यक्रमों की तो हमने उस दौर को भी देखा है, हमारे कई ऐसे दर्शक होंगे जो देख पाए होंगे जब बातें पटना दूरदर्शन की होती थी, और आज पटना दूरदर्शन से आगे बढ़कर हमने डीडी बिहार तक का सफ़र तय किया है।
हाँ।
सैटेलाइट मोड पर हम हैं, कई ऐसे कार्यक्रम बनाए जा रहे हैं, कई ऐसे कार्यक्रम प्रचारित किए जाते हैं, प्रसारित किए जाते हैं जो जनहित के लिए होते हैं। कभी-कभी सोच के भी बड़ा वैक्यूम लगता है कि यदि दूरदर्शन नहीं होता तो हम कहाँ होते, ना कोई सरकारी कार्यक्रम बन पाता, ना कोई सरकारी योजनाएं हमारे पब्लिक तक पहुंच पाती।
बिल्कुल।
तो क्या कुछ कहना चाहेंगे सर हमारे कार्यक्रमों के विषय में, कार्यक्रमों के उद्देश्यों के विषय में?
आपने बिल्कुल सही कहा कि हमारा उद्देश्य क्या है, दूरदर्शन किस उद्देश्य को लेके चला है।
जी।
आज जो चौंसठ वर्ष हम लोगों ने पूरे किए हैं, डीडी के पटना या डीडी बिहार की बात हम करेंगे, लेकिन क्या है कि जो मेन मोटो है हम लोगों का वो है, जैसा कि शंकर सर ने भी कहा कि स्वस्थ मनोरंजन। तो तीन हम लोगों का ये है, जैसे त्रिलोक होता है उसी तरह से तीन हम लोग का मुख्य उद्देश्य होता है।
जी।
सूचना, जैसा कि सलमान सर ने भी कहा कि समाचार के माध्यम से हम लोगों को सही सूचना देते हैं, और आकाशवाणी से भी जुड़ के हम लोग रहे हैं, उनके स्टूडियो से उनसे हम लोग प्राप्त करके यहाँ तक हम लोग पहुँचे हैं। तो सबसे पहले सूचना, सही सूचना हम लोग जनहित के लिए हम लोग देते रहे हैं।
जी।
साथ ही साथ शिक्षा, शिक्षाप्रद जो बातें होती हैं, शिक्षा, सूचना और स्वस्थ मनोरंजन, ये तीन चीज़ें हमारे दूरदर्शन का एक प्रमुख एक धारा कह लें जिस पर हम टिके हुए हैं। इसके अलावा क्या है कि हम, हमारा जो दूरदर्शन का जो मुख्य उद्देश्य ये है कि हम हर वर्ग के लिए कार्यक्रम करते हैं। जैसे हम किसी अन्य चैनल की बात नहीं, लेकिन हम कंपैरिजन भी नहीं करेंगे क्योंकि हमारा किसी के साथ कोई कंपैरिजन है ही नहीं है।
जी। है ही नहीं।
हम कहीं भी किसी के साथ कंपटीशन में नहीं खड़ा करते हैं, क्योंकि हमारी जो लकीर है वो बिल्कुल हमारी अलग लकीर है जो हम लोगों ने खींच के रखा हुआ है। दूसरा क्या होता है कि हम हर वर्ग, हर आयु वर्ग के लिए कार्यक्रम करते हैं, बच्चों के लिए, युवाओं के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, महिलाओं के लिए, और साथ ही साथ हर क्षेत्र के लोगों को हम लोग चुन के लाते हैं और उनको अवसर दिया जाता है। हम लोग खोज करते हैं, कि किस क्षेत्र में, किस गांव में, किस शहर में, कहाँ पे ऐसी प्रतिभाएं छुपी हैं जिनको हम लोग उनको मंच दे सकते हैं। चाहे वो लोक संस्कृति हो, चाहे वो साहित्य हो, संगीत हो, कला हो, हमारे यहाँ की जो धरोहर है, उन सभी चीज़ों को हम खोज के निकालते हैं और उन पर हम डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं, उन पर कार्यक्रम बनाते हैं, उनको हम अवसर देते हैं। हम कॉलेज में जाते हैं, हम बच्चों से बातें करते हैं, हम स्वास्थ्य पर चर्चा करते हैं, हम खेल कूद पर बातें करते हैं। तो क्या है कि हमारा जो कैनवास है ना, वो बहुत बड़ा है और उस कैनवास में इतने सारे अच्छे कलरफुल बिंदुएं हम लोगों ने बना के रखा है कि वो आज भी उसकी चमक जो है वो कभी ख़त्म नहीं हुई है।
जी।
साथ ही साथ जो भारत सरकार की योजनाएं हैं, आपने देखा होगा कि सुधी दर्शकों ने भी देखा होगा कि जैसा कि चंद्रशेखर सर ने कहा कि हमारा लाइव कार्यक्रम होता है, माननीय प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम होता है, या जैसा कि अभी सलमान सर ने कहा कि लखनऊ से कार्यक्रम हुआ था लाइव। तो लाइव कार्यक्रम में आपने देखा होगा कि सिर्फ और सिर्फ दूरदर्शन की ही पहुंच होती है और अन्य जितने भी चैनल होते हैं वो प्रसारित करते हैं, वो टेलीकास्ट करते हैं, लेकिन उसमें लिखा होता है कि दूरदर्शन के सौजन्य से, यानी कि हम हमारी पहुंच वहां तक है जहां कोई अन्य चैनल पहुंच नहीं सकता है।
जी। नहीं पहुंच।
दूसरी चीज़ की धीरे धीरे हम सफ़र तय करते चले गए। उन्नीस सौ बिरासी में हमारा कलर टीवी आया, रंगीन टीवी। फिर जैसा शंकर सर ने कहा कि बहुत सारे बुनियाद और हम लोग और ये सब कार्यक्रम आए। उसके साथ साथ रामायण, महाभारत और इतने सारे कार्यक्रम, इतने सारे सीरियल्स आए कि सचमुच में हमारी गाड़ियां, हमारा पूरा रोड सन्नाटा हो जाता था। जो जहां होता था उस वक्त में वहीं ठहर जाता था कि पहले ये काम हो जाए, पहले दूरदर्शन, और पहले से ही लोग तैयारी कर लेते थे, एक समय ऐसा था। और आज के समय में चाहे कुछ भी हो जाए, जहां विश्वसनीयता की बात आती है, जैसा सलमान सर ने कहा, तो वहां एक बार सारे चैनल्स के न्यूज़ को हम लोग देख लेते हैं, सारे चैनल्स के कार्यक्रमों को देख लेते हैं, लेकिन जब भरोसा करना होता है तो एक बार दूरदर्शन को खोल के देख लो, सभी लोगों की यही सोच है।
जी।
तो सोचिए कि हम सफलता के कितनी ऊंचाई पर आज हम पहुंच चुके हैं, क्योंकि जो विश्वसनीयता है वो हमारी कम नहीं हुई है और न कभी कम होगी, क्योंकि उसके लिए हम निरंतर प्रयासरत हैं।
हम्म,
और वो चाहे हमारा भारत सरकार हो, चाहे वो हमारा प्रसार भारती हो, चाहे वो जितने वरिष्ठ अधिकारी हों, चाहे हमारे सीईओ महोदय हों, चाहे वो डीजी महोदय हों, सभी लोगों का का यही सोच है। और भारत सरकार की जो योजनाएं आती हैं, हमारे यहाँ जैसे कृषि के क्षेत्र में, चाहे वो महिलाओं के उत्थान के लिए, आर्थिक संपन्नता के लिए, तो भारत सरकार की योजनाएँ, प्रधानमंत्री जी की योजनाएँ जो आती हैं, वो सिर्फ और सिर्फ हम अपने दूरदर्शन चैनल से प्रसारित करते हैं और आकाशवाणी से भी प्रसारित करते हैं।
जी।
ऐसा नहीं है कि हमारा चैनल सिर्फ भोजपुरी का चैनल है या सिर्फ हमारा चैनल सिर्फ लोकगीतों का चैनल है या हमारा सिर्फ स्पोर्ट्स का चैनल है।
हम्म, हम्म।
हमारे यहाँ भी स्पोर्ट्स का चैनल अलग है, जैसा कि सलमान सर ने कहा कि न्यूज़ का एक्सक्लूसिवली हमारा डीडी न्यूज़ का चैनल है, लेकिन हम लोग हर चीज़ को लेके चल रहे हैं।
चंद्रशेखर सर, आपसे जानना चाहूँगी, कहते हैं कि बदलाव सफलता की पहली सीढ़ी है और अगर बात करें दूरदर्शन की तो समय के साथ दूरदर्शन में भी कई बदलाव हुए हैं, कई चीज़ों को बदला गया है तो कई नई चीज़ों को भी शामिल किया गया है। आज के समय में जो भी बदलाव हुए हैं उसके प्रति लोगों की क्या प्रतिक्रिया और यह कितना हितकर है लोगों के लिए?
ब्रॉडकास्टिंग सेक्टर में पिछले चौंसठ सालों में काफ़ी सारा टेक्निकल बदलाव हुए हैं और जो उन्नीस सौ उनसठ में था और जो अभी है, इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम लोगों के आज मोबाइल पे उपलब्ध हैं, चाहे वो ओटीटी के माध्यम से हो या चाहे वो यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से हो, हम उस पर उपलब्ध हैं। और साथ ही साथ हमें बिल्कुल जिस तरह के कार्यक्रम होते हैं, जैसा होता है वैसा ही पहुंचाना होता है, उसमें कोई बहुत ज़्यादा एडिशन सब्ट्रैक्शन नहीं करना होता है। तो ये एक पूरे दूरदर्शन टीम के लिए एक बहुत चैलेंजिंग टास्क होता है। और जैसा कि नाहर जी ने कहा कि जब समाचार का, जब लोगों को ऑथेंटिसिटी चेक करनी होती है कि ये समाचार सच में वैसा है, तो लोग दूरदर्शन के ही न्यूज़ चैनल्स को ट्यून करते हैं और देखते हैं। तो जो विश्वसनीयता की बात है वो दूरदर्शन ने पिछले चौंसठ सालों में बरकरार रखा है। आज के समय में आप जब प्राइवेट टीवी चैनल देखते हैं, न्यूज़ चैनल, तो कुछ लोगों की प्रतिक्रिया होती है कि वो इस पार्टी के सपोर्ट में ज़्यादा है या इस पार्टी के सपोर्ट में ज़्यादा है। लेकिन दूरदर्शन सरकारी कंट्रोल में होने के बावजूद कोई भी विपक्षी दल ने आज तक आरोप नहीं लगाया कि दूरदर्शन जो है सरकार के ही कार्यक्रम को दिखाता है या सरकार की ही चीज़ों को बोलता है, क्योंकि हमारे यहाँ पूरी बैलेंसिंग की जाती है। क्योंकि दूरदर्शन जो है पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर होने के नाते भारत की जनता के प्रति रिस्पॉन्सिबल है, न कि नेताओं के प्रति। और हम जो पार्लियामेंट है, जो कि जनता के रिप्रेजेंटेटिव वहाँ बैठे होते हैं, उनके लिए उत्तरदायी हम हैं। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, क्योंकि हमें हर फील्ड को कवर करना होता है, चाहे वो इंटरटेनमेंट का फील्ड हो, चाहे वो न्यूज़ का फील्ड हो, स्पोर्ट्स का फील्ड हो, एजुकेशन का फील्ड हो, हर कुछ कवर करना होता है।
और इसमें जो टेक्निकल एडवांसमेंट हुआ है, जो उन्नति हुई है, इसका बिल्कुल हम लोग यूज़ करते हैं और इस कारण से हम दर्शकों तक पहुँच पा रहे हैं।
जी सर, आपने बहुत बड़ी बात बताई, चूँकि जब ये एक कार्यक्रम हम करते हैं, किसी भी कार्यक्रम को प्रसारित करने के लिए, चूँकि आज हम अभियांत्रिकी दिवस भी मना रहे हैं, इंजीनियरिंग दिवस भी आज हम मना रहे हैं, और ऐसे में जो भी दर्शक देख पा रहे हैं, कई लोग हम आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पर, लेकिन इसके पीछे हमारी कई लोगों की टीम काम कर रही है।
बिल्कुल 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 हाँ।
हमारे कम से कम तो पचास से ज़्यादा इंजीनियर्स आज के इस कार्यक्रम को लाइव करने में अपना सहयोग दे रहे हैं। तो अब जो भी इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, आप तमाम लोगों को इंजीनियरिंग दिवस की ढेरों सारी शुभकामनाएं। और बहुत ज़्यादा सपोर्ट होता है तब एक कार्यक्रम बनकर प्रसारित हो पाता है। हैदर सर, आपसे जानना चाहेंगे, चूँकि अभी हम मोबाइल पर भी आ गए, जैसा कि शेखर सर ने कहा कि हम यूट्यूब पर भी हैं, मोबाइल के माध्यम से भी अब लोग देख पाते हैं, डीडी न्यूज़ को समझ पाते हैं, सूचना ले पाते हैं समाचारों के विषय में, तो क्या कुछ जानकारी देना चाहेंगे आप दर्शकों को?
देखिए, अभी आपने अभियांत्रिकी दिवस की बात की।
जी।
इंजीनियरिंग विंग जो है हमारा, वो इतना दक्ष और अपने काम में इतना परफेक्ट है। और सबसे बड़ी बात यह कि इंजीनियरिंग के सपोर्ट के बिना हम एक कदम चल नहीं सकते।
जी।
समाचार ख़ास तौर से जैसे मैं बात करूँ कि अभी कल हमें एक महत्वपूर्ण ओबी करनी है और आज अभी हमें सूचना मिल रही है या शाम को, आज शाम को भी मिल सकती है, क्योंकि समाचार बता के नहीं आता है।
जी।
अचानक से कोई घटना घटित हुई और हमें वहाँ रश करना है, तो सबसे पहला सहयोग हमें इंजीनियरिंग से, चाहे वो डीएसएनजी के रूप में हो या ईएनजी टीम होती है जिसको कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक न्यूज़ गैदरिंग। अब इलेक्ट्रॉनिक न्यूज़ गैदरिंग में क्या है, उसमें कैमरा हैंडलिंग आ जाती है, जो और भी तकनीकी ऑडियो सिस्टम है और जो ट्रांसमिशन का पार्ट है, वो सारा कुछ उसमें आ जाता है। हमें लाइव करना है और देश और दुनिया को दिखाना है। तो ऐसे में तुरंत हमें सबसे पहले जो सहयोग की ज़रूरत होती है वो अभियांत्रिकी विभाग से होती है। आ, सारी चीज़ें जब इकट्ठा हो जाती हैं, टीम मौके पर पहुंचती है और वहाँ से यहाँ तक आना या सैटेलाइट के थ्रू दिल्ली जाना, वो बड़ा एक काम होता है। अभी आपने देखा होगा जी ट्वेंटी का जो हमारा संपन्न हुआ दिल्ली में शिखर सम्मेलन, और भारत की उसमें अध्यक्षता थी और बड़ी भूमिका थी, और वो सब कुछ तुरंत सजीव प्रसारण आप लोगों ने दूरदर्शन पर देखा, जो कि पूरी तरह लाइव था।
जी।
किसी प्राइवेट चैनल को ये सम्मान प्राप्त नहीं है। पब्लिक ब्रॉडकास्टर होने के नाते ये जिम्मेदारी हमारी थी। और अब बात अगर करें सजीव प्रसारणों की, तो हमारे पास समय बहुत कम होता है, लेकिन क्या फ़र्क है एक जन सेवा लोक सेवक प्रसारण में और निजी चैनल में हम चाहे जितनी भी जल्दी में हों, खबर जब तक कंफर्म नहीं होती है, जब तक उसकी पुष्टि नहीं होती, हम ऑन एयर नहीं जाने देते हैं।
बिल्कुल।
हम इस हड़बड़ी में नहीं रहते हैं कि दूसरे चैनल ने हमसे पहले प्रसारित कर दिया और हम सबसे लेट आ रहे हैं। बहुत सारे मामलों में हुआ ऐसा। आ, जैसे स्वर्गीय इंदिरा गांधी की हम जानते हैं दुखद हत्या हुई, उस मामले में हमने बहुत देर तक उस चीज़ को रोके रखा क्योंकि उसका सोशल इम्पैक्ट भी हम देखते हैं।
जी।
हमने ये गंभीरता तो उसकी बता दी कि ये ये हुआ है, लेकिन सोशल इम्पैक्ट जो होता है उस खबर का जनता पर जो प्रभाव पड़ता है वो भी उसकी देखने की जिम्मेदारी भी हमारी है। हम ऐसी खबर प्रसारित कर दें और उससे मान लीजिए दंगे भड़क जाएं या समाज में अव्यवस्था फैल जाए, तो उस खबर को रोकने या उसे थोड़ी देर के लिए या उसे टोन डाउन करने की जिम्मेदारी भी हमारी है, क्योंकि अंततः हमारी जो जवाबदेही है वो समाज के प्रति है, जो जनता है हमारी, जो ऑडियंस है हमारी, उनके प्रति है। तो हम इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं। और जहाँ तक नाहर सर ने भी बात की कि जो जन सेवा के जो कार्यक्रम हैं या जो संदेश हैं, जैसे कृषि दर्शन उसमें सबसे बड़ा है, जिसके कारण देश में हरित क्रांति आई, तो वो चीज़ें निजी चैनल नहीं दिखाते। यहाँ हम निजी चैनल का कंपैरिजन नहीं कर रहे, लेकिन एक लोक सेवा प्रसारक होने के नाते हमारी जो सामाजिक जिम्मेदारियां हैं वो हम ही निभा पाते हैं।
जी, और चूँकि जब हम बात करें नाहर सर तो हमारा सिद्धांत भी होता है, हम सत्यम शिवम सुंदरम के सिद्धांत पे काम करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। और एक चीज़ और ये बताना चाहेंगे कि हमारा जो Doordarshan चैनल है वो निष्पक्ष चैनल है।
जी। जी सर।
जैसा कि सर ने बताया, चंद्रशेखर सर ने, निष्पक्ष चैनल। और जैसे सर ने कहा कि तकनीकी, तो हम चार पिलर पर टिके हैं। हमारा चार विंग है, कार्यक्रम विंग, इंजीनियरिंग विंग और एडमिनिस्ट्रेटिव विंग और समाचार विंग, न्यूज़ विंग। चारों विंग का जब तक समन्वय हम लोग का नहीं होगा तब तक हम लोग किसी भी विषम परिस्थिति में आगे नहीं बढ़ते हैं। जैसा कि सलमान सर ने कहा कि अभी शाम में अगर कोई सूचना आ जाए तो हो सकता है रात में ही तुरंत दो घंटे के अंदर हम लोग को निकलना पड़ेगा।
जी, जी, जी।
और उस क्रम में हम लोग इस बात का ध्यान रखते हैं कि जब तक चारों का सहयोग नहीं होगा तब तक हम लोग कोई भी कार्यक्रम आप तक लेके नहीं जा सकते हैं। और वो चाहे कोई भी परिस्थिति हो, चाहे वो बाढ़ हो, सुखाड़ हो। अभी कोरोना काल में जो दूरदर्शन ने काम किया है, मुझे लगता है कि पूरे विश्व स्तर पर जितना माननीय प्रधानमंत्री जी ने या भारत सरकार ने जिस तरह से कोरोना काल में दूरदर्शन का एक एक सदस्य, चाहे वो किसी भी लेवल पर हो, चाहे वो अधिकारी हो, कर्मचारी हो, वो टॉप टू बॉटम हर व्यक्ति ने अपने कई लोगों ने प्राणों की आहुति देकर भी इसकी जीवंतता बरकरार रखी और उस कोरोना काल में भी अपने को स्थापित करके रखा।
किसी चैनल ने नहीं किया।
तो इसलिए हमें गर्व है कि दूरदर्शन का जो हमारा सफ़र है चौंसठ वर्ष का, वो बड़ा ही तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं हम लोग और बढ़ते चले जाएंगे।
सर, हमारे बीच चूँकि सूती दर्शक भी उपस्थित हैं, इनकी भी प्रतिक्रिया हम जानेंगे।
अब बिल्कुल सही
हाँ।
लेकिन शंकर सर, आप कुछ मुझे लगता है कि कुछ लिख के लाएं दूरदर्शन के विषय में, कुछ बताना चाहेंगे?
नहीं, लिख कर लाने की बात नहीं है, मैं ये मेरी भावांजलि है आप सभी जो हमारे अतिथिगण हैं और हमारे सूर्य दर्शक हैं। इसको नज्म कहें या गज़ल कहें, नगमा कहें, मैंने दूरदर्शन के लिए कुछ शब्द सजाए हैं, आप देखेंगे। दूरदर्शन की बात चली, अभी बात चल रही थी, दूरदर्शन की बात चली, कहते सुनते रात ढली,
हम्म, वाह वाह,
क्या बात है, क्या बात है,
क्या बात है, बहुत खूब, बहुत खूब,
कहते सुनते
बहुत सुंदर,
वाह वाह वाह
रात ढली, दूरदर्शन की बात चली।
बहुत सुंदर,
वाह वाह वाह
अब कला और संस्कृति के जितने शेड्स हैं, संस्कृति और कला विरासत, धर्म अनेक अनेक रवायत, रंग बिरंगी अनोखी झांकी, दक्षिण उत्तर पूरब पश्चिम, रंग अनेक
वाह वाह
रंग अनेक अनेक कहानी, मिश्रित रूप में बसा समंदर, सबके भीतर धड़कता भारत, सबके भीतर धड़कता भारत, होठों पर बस यही लाली है, दूरदर्शन की बात चली।
वाह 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 वाह, क्या बात है, वाह वाह
क्या बात है, बहुत सुंदर,
महिमा मंडित है दूरदर्शन, भाव प्रेम का अद्भुत संगम, चित्रकथा संगीत की धारा, काव्य गीति का गुंजन सारा, खबरों का संसार है न्यारा, लगातार मनोरंजन का है यह अनोखा संसार हमारा। जी ट्वेंटी तो बीत गया, जी ट्वेंटी तो बीत गया, पीएम जी की बात चली, मोदी जी की बात चली।
वाह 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 क्या बात है, बहुत बढ़िया।
क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत।
बहुत ही
यही
और शक्ति, आपने ये
सुंदर तरीके से
भावांजलि है मेरी ओर से।
नोटिस किया होगा कि चंद शब्दों में दिल को छू लेने वाली कविता जो शंकर सर ने सुनाई।
बिल्कुल।
सर बहुत बहुत आभार आपका।
अ, कई सुधी दर्शक हमें देख रहे हैं, तो क्या कुछ बताना चाहेंगे आप दूरदर्शन के विषय में, दूरदर्शन के बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
दूरदर्शन एक ऐसा चैनल है जो एकदम सटीक जानकारी हमें दे देता है कि अदर अगर चैनल्स को देखा जाए, फॉर एग्जांपल कोई डिबेट हो रहा है तो वो अलग ढंग का होता है, और वही अगर दूरदर्शन का डिबेट देखा जाए तो उससे हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिलता है कि अच्छा ये प्रोसीजर ऐसे हुआ वैसे हुआ।
जी।
अदर चैनल्स में तो बहुत ज़्यादा एकदम रहता है। और कोरोना पेंडेमिक टाइम में भी जो भी नॉलेज जो भी मिल रहा था कि क्या चल रहा है भारत में या भारत से बाहर, वो भी एकदम प्रॉपर दूरदर्शन पे ही मिल रहा था। और रामायण महाभारत जैसे कई सारे शोज़ जो हैं वो हमने दूरदर्शन में देखा और बहुत कुछ हमें दूरदर्शन से सीखने को भी मिलता है। न्यूज़ देख लीजिए, न्यूज़ में भी दो दो, एक डीडी न्यूज़ हो गया, एक डीडी इंडिया हो गया, दोनों में अलग लैंग्वेजेस। और डीडी बिहार के कई सारे ऐसे शोज़ भी हैं जो बहुत अच्छा बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन देते हैं, जैसे कृषि दर्शन हो गया, गांव घर हो गया। तो इससे हम लोग को बहुत सारे नॉलेज मिलते हैं और साथ साथ मोटिवेशन भी मिलता है। Thank you.
और बड़ा आश्चर्य लगता है क्योंकि जब हम बात करते हैं शक्ति आज के युवाओं की, तो आज के युवा जिस तरह से इन्होंने पूरे कार्यक्रम के विषय में बताया, चाहे वो कृषि कृषि दर्शन हो या फिर और कई ऐसे कार्यक्रम हो, इसका सीधे तात्पर्य है कि ये दूरदर्शन देख रहे हैं, दूरदर्शन समझ रहे हैं और दूरदर्शन के कार्यों से, कार्यक्रमों से लाभान्वित हो रहे हैं।
जी।
और जी, कुछ कहना चाहेंगे आप?
जैसा कि हम लोग को सिखाया जाता है कि जर्नलिज्म में एथिक्स होता है, कोड ऑफ कंडक्ट होता है, एक डेकोरम होता है, तो वो सब हमें दूरदर्शन के माध्यम से सीखने को मिलता है। क्योंकि अगर हम लोग किसी दूसरे चैनल की बात करें तो जब भी हम उसे देखते हैं तो उसमें वो बस एक आई कैची हेडलाइन बनाने के लिए, लोगों को आकर्षित करने के लिए न्यूज़ दिखाते हैं। इन्फॉर्मेशन शायद उनका उतना मोटिव नहीं होता कि वो क्या दिखाना चाहते हैं और क्या लोगों को समझाना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं, वो बता पाएँ। लेकिन दूरदर्शन हमें जानकारी प्राप्त कराता है और एक कोड ऑफ कंडक्ट जो एथिक्स एक जर्नलिस्ट में होने चाहिए वो पूरा हमें दूरदर्शन से समझने को मिलता है और हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हम लोग अभी यंग हैं, हम लोग सीखना चाहते हैं, हम लोग काम करना चाहते हैं इसी फील्ड में, और अगर हम लोग इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं तो शायद हम लोग दूरदर्शन से ही अच्छे नॉलेज को प्राप्त करके सब कुछ सीख सकते हैं। Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया इतने अच्छे शब्दों के लिए और साथ ही जो भी दर्शक यहाँ उपस्थित हैं आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे।
बहुत शुक्रिया।
आज के इस दिन में आप यहाँ उपस्थित हुए, आपने इस कार्यक्रम को विशेष बनाया और साथ ही हमारे बीच विशेष मेहमान Naha sir, Chandrashekhar sir, Salman Haider sir, साथ ही शंकर सर, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि आज के इस सुबह आप उपस्थित हुए और कार्यक्रम को इतना अद्भुत बनाया, इतनी अद्भुत जानकारी लोगों से साझा की। Thank you so much for coming है।